Hello guys, welcome back to the channel. आज हम इस वीडियो में एक पूरी dedicated video DFA NFA design करने के लिए और NFA without null with null को DFA में कन्वर्ट करने के लिए ये देखेंगे। ठीक, तो सबसे पहला टॉपिक मैंने रखा है DFA डिज़ाइन करेंगे कुछ क्वेश्चनों के। तो जिसमें पहला क्वेश्चन है, draw a DFA for the language accepting the string containing neither double zero और a one zero as a sub string. Input input alphabet हैं आपके जीरो कॉमा वन। आपको एक DFA डिज़ाइन करना है जो एक स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करेगा जिसमें ना तो जीरो जीरो हो और ना ही वन जीरो हो, ऐसी कोई एक स्ट्रिंग कंटेनिंग हो। ठीक, तो लीस्ट स्ट्रिंग क्या नहीं होनी चाहिए, ना तो डबल जीरो होना चाहिए ना वन जीरो होना चाहिए। तो लीस्ट स्ट्रिंग एक आप single zero and single one या जीरो वन इसको एक्सेप्ट कराइए। तो हमने, और ऐसी कोई चीज़ हम जब डिज़ाइन कर रहे हैं तो इनपुट कुछ भी, भी नहीं हो सकता जब ये दोनों नहीं है। तो इसीलिए आपकी इनिशियल स्टेट को एक फाइनल स्टेट बनाया, देन उससे हमने ज़ीरो ना तो ये डबल ज़ीरो एक्सेप्ट कराया, इसको फाइनल स्टेट नहीं बनाया। ठीक, सिंगल वन को एक्सेप्ट कराया और उसके बाद एक्सेप्ट जो कराया वो ज़ीरो वन को एक्सेप्ट कराया। इसके अलावा जितनी भी जो स्टेट होंगी, क्योंकि ज़ीरो वन सिंगल एक्सेप्ट हो सकता है, डबल ज़ीरो एक्सेप्ट नहीं हो सकता, वन ज़ीरो एक्सेप्ट नहीं हो सकता। इसके अलावा और कोई भी ऐसी स्टेट, अब ज़ीरो वन वन ज़ीरो इनके ही अलावा हम और कुछ एक्सेप्ट नहीं करा सकते इससे। क्यों? अगर और कुछ एक्सेप्ट कराएंगे तो इससे ज़्यादा वो एलिमेंट हो जाएंगे। ठीक, अगला है construct construct DFA for the following. अब लैंग्वेज दे रखी है आपको, लैंग्वेज लैंग्वेज एक कोई वर्ड दे रखा है जिसकी length of W modulus by three two ठीक है। आपको जो ए की लेंथ लेनी है उसका जो मॉडुलस करेंगे हम थ्री से तो टू आना चाहिए, और जब बी का जो एलिमेंट इतने लेने हैं जिसका मॉडुलस टू से मॉडुलस करते हैं तो मॉडुलस क्या होता है, जो रिमाइंडर में रिटर्न बचता है वही तो। तो पहला लेयर डबल ए बी, क्या स्ट्रिंग एक्सेप्ट होगी? होगी। बी डबल ए ये भी होगी, ए बी ए ये भी होगी, ये ये भी होगी। ठीक, तो आपने लीस्ट स्ट्रिंग क्या ली, A double B, double A B accept करा दिया, B double A, B double A accept करा दिया, A B A, A B A accept हो गए। ठीक, आप इसे जनरेट होने वाली जितनी भी स्ट्रिंग है उन सबको एक्सेप्ट करा सकते हैं। ठीक, ये आप एक और DFA का हमने क्वेश्चन देखा। एक और देखते हैं, लैंग्वेज में दे रखा है आपको W, यहाँ पे जो लेंथ ऑफ W है जिसमें ए का मोड ग्रेटर देन हो बी के मोड से, यानी कि जो हमेशा ए की वैल्यू होगी वो क्या होगी, ग्रेटर देन या इक्वल्स टू होगी बी के, ठीक, कम नहीं हो सकती, ग्रेटर देन या इक्वल्स टू होगी बी के। और बी का मोड आपसे आपको टू से लेना है। इसका मतलब है जैसे कि कोई जो आपको स्ट्रिंग लेंगे, अगर उस स्ट्रिंग में जैसे ट्रिपल ए है, ट्रिपल ए का मोड करेंगे हम थ्री के साथ, क्या आएगा, इसका तो जीरो रिटर्न होगा। जैसे फोर है, फोर का करेंगे तो क्या वन, कुछ इस तरीके से मोड है ना। तो लीस्ट स्ट्रिंग सबसे पहले तो हमने नल माना है कि कुछ भी कोई भी चीज़ इक्वल नहीं है। तो जब हम इनिशियली कोई पहली कंडीशन ही नल मान लेते हैं तो वहाँ पे हम जो एक्सेप्ट करना होता है वो डायरेक्टली इनिशियल स्टेट को ही आपको फाइनल स्टेट बनाना पड़ता है। देन आप एक सिंगल ही एक्सेप्ट कराएंगे, डबल ए भी एक्सेप्ट होगा आपका, एक ए बी भी एक्सेप्ट होगा, बट सिंगल बी एक्सेप्ट नहीं हो सकता। बी ए एक्सेप्ट होगा, बी डबल ए भी एक्सेप्ट होगा, ठीक। तो ये कंप्लीटली सिनेरियो किसका हो गया इस लैंग्वेज के रिगार्डिंग, ठीक। और एक दो कुछ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे एक, एक लैंग्वेज दे रखा है जिसकी, जिसकी जो डिफाइन डेफिनेशन है वो A star plus B star है। A star is equal to जो स्ट्रिंग स्टार होते हैं वो इसकी null, A double A double triple A, ठीक, कुछ इस तरीके से ये ग्रामर खुलती है अपने आप में। और बी स्टार इसका भी है, और इसका जो ये प्लस का ये मतलब है वो और का, और से मतलब है, कॉमा से मतलब समझ सकते हैं आप, ये दोनों अलग अलग हैं अपने आप में, ठीक है। तो जाहिर सी बात है नल आ गया इनिशियल स्टेट पे, तो पहले नल को एक्सेप्ट करा दिया आपने क्योंकि इनिशियल स्टेट को फाइनल स्टेट बना दिया। देन आप एक ए और एक लूप चला देंगे जिससे कि लास्ट में जितने भी ए आते जाएंगे वो एक्सेप्ट होते जाएंगे। ऐसे एक बी के लिए और बी के लिए लूप चला दे, इसके बाद जितने भी बी आते जाएंगे वो एक्सेप्ट होते जाएंगे। अब एक कंडीशन ये बनाई कि बी के बाद जितने ए आए वो एक्सेप्ट हो जाएं, या ए के बाद जितने बी आए वो एक्सेप्ट हो जाएं, ठीक। दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट DFA के और हैं, उन्हें और देखते हैं। उसके बाद हम NFA से DFA में कन्वर्ट का एक क्वेश्चन देखेंगे, और जो आपका DFA NFA में जितना भी कराना है यहाँ ख़त्म करते हैं और उसके बाद एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक। Design a DFA that read string made up of the letter C H A R M and recognize those string that containing the word Ram. ठीक, C H A R M आपको कुछ एक सीक्वेंस दे रखा है, इसमें से इन, इन, अ, मतलब लेटर्स की हेल्प से आपको ऐसी स्ट्रिंग जनरेट करनी है, उसमें कम से कम सब स्ट्रिंग होनी चाहिए राम, ठीक, राम नाम की सब स्ट्रिंग होनी चाहिए। और राम नाम कितना मधुर है आपको पता ही है। तो सबसे पहले हम हमने पहली स्ट्रिंग बनाई राम, फिर C Ram, H Ram, A Ram, ठीक, H R A M, A R A M, सबको अलग अलग एसोसिएट कर दिया, ये सारी की सारी सब स्ट्रिंग बन गई। तो आपने देखा कि सबसे लीस्ट स्ट्रिंग आई है आपकी राम, तो आप क्या एक्सेप्ट कराएंगे सबसे पहले, राम को एक्सेप्ट करा दीजिए, ठीक। अब हम जाहिर सी बात है DFA बना रहे हैं तो सारे के सारे स्टेट के C H A R M well define होने चाहिए। अब राम से पहले क्यू नोट पे कुछ भी आ सकता है, सी एच ए एम लगा दिए हमने, ठीक, क्योंकि आर ए तो यहाँ एसोसिएट हुआ है। अब क्यू वन पे आए, क्यू वन का ए तो कंज्यूम हो गया, इसका सी एच एम और आर रह गया है, तो इसका सी एच एम बैक जाएगा क्यू नॉट के पास, क्योंकि क्या बना रहे हैं हम, क्या बना रहे हैं हम, बना रहे हैं राम नाम की सब स्ट्रिंग होनी चाहिए ना। अगर इसको आगे ऐसा मूव करा देते हैं तो राम नाम की स्ट्रिंग जनरेट नहीं हो पाएगी, इसीलिए आर ए एम, ठीक। अगर ए भी पहले आ जाता है तो मूव कर जाएगा, लेकिन फाइनल स्टेट पे नहीं जाएगा, तो बैक करके आर ए एम, ठीक। इस तरीके से ये पूरा का पूरा सिनेरियो राम नाम को जनरेट कर रहा है, ठीक। एक DFA में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो ऐसा क्वेश्चन हमेशा देखने के लिए मिल जाता है पेपर में, design a DFA which can accept a ternary number, which accept a ternary number divisible by 4। तो बेसिकली टर्नरी, टर्नरी कौन से होते हैं, 0 1 2, अगर बाइनरी 0 1, ठीक ऐसे। तो अभी हम बात कर रहे हैं टर्नरी नंबर्स की, तो आपको ऐसे टर्नरी नंबर कंसीडर करने हैं जो जीरो सॉरी फोर से डिविजिबल हों, ठीक, उनके लिए DFA एक्सेप्ट वो बनाना है। तो इसके फॉर्मूला होता है वैल्यू इक्वल टू, अब जैसे हमें 3 into odd remainder plus new number, remainder मतलब कि 4 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर एक बार में 0 आ सकता है, एक बार में 1 आ सकता है, एक बार में 2 आ सकता है, एक बार में 3, ठीक, ये 3 होएगा, हम्म, ठीक होएगा, ठीक। तो उनकी हेल्प से इन सबको कैलकुलेट करेंगे, 3 into zero, three into zero zero, three into zero plus one, three into zero plus two, two, ऐसे ही यहां, ऐसे ही यहां, ऐसे ही यहां, ये सारे कैलकुलेट करने के बाद हम क्या बनाएंगे, इन सबसे स्टेट बना देंगे, 0 1 2 3 0 1 2 3 0 1 2 3, इनको क्या स्टेट के साथ एसोसिएट कर दिया, Q naught Q one Q two, दूसरे वाली Q three Q zero Q one Q two Q three Q naught Q one Q two Q three, ठीक।
और इनके रिगार्डिंग जैसे जैसे इनपुट सिंबल है, जैसे हमने जो ट्रांजिशन टेबल डिजाइन किया उसके अकॉर्डिंग DFA का पूरा डायग्राम बना दिया, ठीक, कि कौन सी स्टेट किस इनपुट पे कहाँ जा रही है। तो अगर टर्नरी आ जाए, अगर और किसी नंबर से डिविजिबल होता तो उसके लिए डिजाइन कर लेते, अगर और किसी नंबर से होता तो वैल्यू बढ़ जाती, ठीक। तो I hope आपके जितने भी ये DFA NFA के क्वेश्चन कराए हैं वो सारे क्लियर हुए होंगे। अब एक लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं हम, NFA से DFA में कन्वर्ट करते हैं, ठीक। अब बात करते हैं कुछ NFA के बारे में, ठीक। Construct a NFA for the, अब ये लैंग्वेज है L equal to A star plus B star. इसके लिए मैंने बताया था आपको क्या करना, कैसे क्या निकाला नहीं था, क्या था, null A double A triple A and so on, ऐसे बी के लिए, लेकिन ये दोनों एक साथ थे, नल कॉमन था, इसीलिए A B double A double B, कुछ इस तरीके से हम स्ट्रिंग लिखी थी, ठीक है। तो डायरेक्टली आपने ए बी को एक्सेप्ट करा दिया, इसके बाद जितने ए बी हैं उतने इधर ए बी हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कोई फंडा नहीं है, ठीक है। ये क्या है इसके रिगार्डिंग NFA है। आप चाहें तो ऐसा प्रैक्टिस के लिए इस NFA को DFA में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो पहले इससे पहले जिस पहले जो अभी क्वेश्चन कवर किया है वही डायग्राम बनेगा, ठीक। अब एक और लैंग्वेज है, language L equal to A comma B double A A B A B A B A, जो है having the first and last symbol same, जो फर्स्ट और लास्ट सिंबल है सेम है, इसका तो कुछ है ही नहीं है, ये सिंगल सिंगल लिस्ट स्ट्रिंग है। इसका फर्स्ट और last same, first and last same, first and last same, first and last same, इसके अकॉर्डिंग आपको एक्सेप्ट कराना है। फर्स्ट ये सिंगल ए ए बी के लिए first and last same, first and last same, बीच में कुछ भी आए कोई दिक्कत नहीं, ठीक। Using the Hamiltonian design NFA for accepting, Hamiltonian design कुछ नहीं होता, सिंगल ही आपको बस दे दिया, आपको कुल मिला के डिज़ाइन NFA ही करना है, ठीक। दो अलग अलग लैंग्वेजेस दे रखी हैं। अब ए बी के साथ पूरे पे आपने स्टार देखा है तो ये दोनों अब एसोसिएटेड हो गए, एकदम मतलब कंबाइन हो गए, अलग अलग कंसिडर नहीं किए जाएंगे। तो जब इसको एक्सपेंड किया तो हमें A B A B A B और सारी स्ट्रिंग मिलती जाएंगी, और इसको एक्सपेंड किया तो ये। अब इनके कॉम्बिनेशन से आपको जो NFA डिज़ाइन करना है, सबसे पहले दोनों के नल के लिए आपने NFA डिज़ाइन किया। इसकी लीस्ट स्ट्रिंग क्या थी, सिंगल ए, सिंगल ए को एक्सेप्ट करा दिया, उसके बाद कुछ भी आए। इसकी लीस्ट स्ट्रिंग क्या होगी, ए बी, ए बी को एक्सेप्ट कराइए, उसके बाद आप कुछ भी कराइए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक।
एक और NFA देखिए, A A star plus triple A star. इसमें क्या है, जो लैंग्वेज है इसमें नल खोले, आपस में यूनियन करा लिया और आप सिंपली देखिए नल, आपको नल पहले एक्सेप्ट कराया ना, उसकी वजह से हमने इसके अकॉर्डिंग इसको डिजाइन किया। एक और क्वेश्चन देखते हैं NFA से DFA में कन्वर्ट करने के लिए। ये जो NFA है विद द नल मूवमेंट दे रखा है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने जो पूरा प्रोसेस पढ़ा था उस प्रोसेस में क्या था कि आपको प्रत्येक स्टेट, जितनी भी स्टेट है, कितनी स्टेट है इस क्वेश्चन के अंदर, आपकी चार स्टेट हैं इस NFA में, ठीक। तो आपको सबका क्या नल क्लोजर फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो हमने Q naught, Q one, Q two, Q three का क्या नल क्लोजर फाइंड आउट कर लिया, ठीक। देन हम क्या करते हैं, जो NFA में हमारा क्या है, क्या बनाते हैं सबसे पहले उसके लिए एक इनिशियल स्टेट तैयार करते हैं। तो एक क्यू नॉट डैश हम मानते हैं और क्यू नॉट डैश को उसके रेस्पेक्टिव क्यू नॉट जो एग्जिस्टिंग इनिशियल स्टेट है उसका नल क्लोजर फाइंड आउट करते हैं। तो Q naught, Q three, Q one. अब आपने ये चीज नोटिस की कि जो Q naught, Q three, Q one आई है, अब ये एक यूनिक स्टेट आ गई, ठीक, यूनिक स्टेट आ गई। ये फाइनल वाला है, यहाँ से जो एफ डैश है वो स्टेट को कंसिडर की जाती है जिसमें फाइनल स्टेट का आ रही हो। तो क्या थी क्यू थ्री आपकी फाइनल थी जो कि क्यू नॉट क्यू वन वाले में आ रही थी, तो उससे कंसिडर करने के बाद आपकी Q naught, Q one, Q three final state बन गई, ठीक। अब देखिए Q naught, Q one, Q three A input पर ये कहां कहां ट्रांसमिट हो रहा है वो आपको चेक करना है। तो उसके लिए आपने हमने फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, देन फॉर्मूले के साथ चेक किया तो हमारी स्टेट निकल के आई नल क्लोजर के साथ Q2, और Q2 नल क्लोजर की जो वैल्यू है हमारे क्वेश्चन में वो है Q2, Q3, Q1। दोबारा से एक नई स्टेट आपको देखने के लिए मिल जाएगी Q2, Q3, Q1, ठीक। अब आप नोटिस करेंगे कि दोबारा से एक ऐसी स्टेट निकल के आ गई जो कुछ यूनिक है। अब इस पे दोबारा हम अपना जो इनपुट सिंबल है ए उसको चेक करेंगे, ठीक। चेक करने के बाद हमें क्या मिला, Q2, Q3, Q1 दोबारा रिपीटेड स्टेट मिल गई, ठीक। क्या मिला, रिपीटेड स्टेट। अब यहीं पे ये प्रोसेस रुक जाएगा। प्रोसेस रुकने के बाद एक ट्रांजिशन टेबल बनाना चाहें तो बना सकते हैं, अदरवाइज नहीं तो डायरेक्टली पता चल रहा है जो हमने इनिशियल स्टेट मानी थी Q naught dash equals to ये, ये आपकी क्या एक इनिशियल स्टेट है और ये वाली ये फाइनल स्टेट। इन दोनों के ये कहाँ कहाँ ट्रांसमिट हो रही है वो आपको पता चल गया है। एज अ इनपुट आप पुट कर देंगे और वैल्यू बता देंगे, ठीक। ये ए पे अपने आप पे आ रही थी, आपने चेक किया ऊपर और ये ट्रांसमिट हो गई, यहाँ जा रही थी फाइनल स्टेट पे, ठीक। ये हमने देखा है अभी एक NFA से DFA।